नमस्कार, स्वागत है आप सबका Gbn24 news पर। मैं हूं आपके साथ तनीषा भारद्वाज। टाटा नगर स्टेशन के एंट्री गेट से आरपीएफ और जीआरपी ने संयुक्त रूप से अभियान चलाकर दो अपराधियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अपराधियों में अभिजीत मंडल उर्फ कांडी और गौरव कुमार राम शामिल है। दोनों के पास से पुलिस ने एक देसी कट्टा, एक देसी पिस्तल और 4 जिंदा गोली बरामद किया है। दोनों अपराधी 1 फरवरी को सीताराम डेरा में हुए टकलू लोहार हत्याकांड मामले के मुख्य आरोपी हैं। मंगलवार को दोनों कोलकाता जाने के लिए निकले थे, तभी रेल पुलिस और आरपीएफ ने दोनों को पकड़ लिया। इधर जमशेदपुर पुलिस दोनों को रिमांड पर लेने की तैयारी कर रही है। जानकारी देते हुए रेल डीएसपी हेडक्वार्टर जयश्री कुजूर ने बताया कि मंगलवार रात दोनों संदिग्ध अवस्था में टाटा नगर स्टेशन मुख्य एंट्री गेट के पास घूम रहे थे। इसी दौरान दोनों को पकड़कर पूछताछ की गई। पूछताछ में दोनों ने अपना नाम बताया। तलाशी के क्रम में दोनों के पास से हथियार बरामद किए गए। डीएसपी ने बताया कि दोनों टकलू लोहार की हत्या के बाद शहर छोड़कर फरार हो गए थे। 11 मार्च को दोनों मुंबई से जमशेदपुर आए थे।
पुलिस अधीक्षक महोदय रेल जमशेदपुर के निर्देशानुसार अपराध नियंत्रण के लिए चेकिंग का निर्देश प्राप्त है। उसी के आलोक में कल दिनांक 12/2/2024 को संध्या 18 बजे से 22 बजे तक आरपीएफ और जीआरपी का संयुक्त रूप से प्लेटफॉर्म और स्टेशन परिसर में चेकिंग अभियान चलाया जा रहा था। उसी क्रम में दो व्यक्ति जो एग्जिट के तरफ से अंदर की ओर प्रवेश किए और इंक्वायरी काउंटर के पास इधर उधर हो रहे थे, तो संदेह उत्पन्न होने पर आरपीएफ की महिला पदाधिकारी द्वारा उनसे पूछताछ किया गया और वहाँ पे आरपीएफ के इंस्पेक्टर साहब भी थे, थाना प्रभारी। उन दोनों के द्वारा जब पूछताछ किया गया तो दोनों अपना नाम बताए और उनके पास से दो हथियार, पिस्टल एक और एक देसी कट्टा, दो गोली पिस्टल के और दो देसी कट्टा के बरामद किए गए। दोनों व्यक्तियों का नाम।
फिलहाल इस खबर में इतना ही। Jharkhand की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए बने रहिए आप हमारे चैनल Gbn24 news के साथ।